मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है क्लास टेन में। तो हम लोग अभी तक क्लास टेन में दसवां चैप्टर में प्रश्नावली टेन पॉइंट टू में अभी तक क्वेश्चन नंबर नाइन तक सॉल्व कर चुके हैं। तो अब जो है पिछले पिछले वीडियो में आप इसे देख लें, अगर आप नहीं देखे हैं क्वेश्चन नंबर नाइन तक के सॉल्यूशन को तो आप अवश्य देख लें एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू के सॉल्यूशन में। तो अब हम लोग आगे इसको बढ़ाते हैं और एक्सरसाइज टू टेन पॉइंट टू के क्वेश्चन नंबर टेन को हम लोग देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टेन को बच्चों पढ़ें अपने बुक से, तभी इस वीडियो को देखें, तभी इसका प्रॉपर लाभ आप लोगों को हो सकेगा। तो यहाँ पे कहता है कि सिद्ध कीजिए कि किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण, बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण, यही कोण हुआ यह बीच का। उसके बाद देखिए क्या कहता है इसमें, स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा खंड द्वारा। तो स्पर्श बिंदु कहाँ है? यहाँ है स्पर्श बिंदु, एक स्पर्श बिंदु ए और दूसरा स्पर्श बिंदु बी, इसको मिलाने वाली रेखा खंड द्वारा केंद्र पर बनाए गए कोण, यानी कि ये कोण और ये कोण एक दूसरे के संपूरक होते हैं। तो संपूरक का मतलब समझते हैं ना आप लोग? तो संपूरक का मतलब होता है कि दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। बहुत आसान। कैसे आसान? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह जो स्पर्श रेखा है और यहाँ पे एक त्रिज्या है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट यानी स्पर्श बिंदु के साथ यह 90 डिग्री का कोण बनाता है। तो ये चलिए, यह 90 डिग्री का कोण बनाया, यह भी 90 डिग्री का कोण बनाया। तो अब इसमें बचा क्या? कुछ नहीं बचा। आप चतुर्भुज को ले लीजिए, ए बी किस चतुर्भुज में, तो हम लोग लिखेंगे चतुर्भुज ए ओ बी टी में angle A plus angle O plus angle B plus angle T equal to 360 degree. उसके बाद एंगल ए का वैल्यू 90, एंगल ओ का वैल्यू जो है पता नहीं, एंगल बी का value 90 plus angle T equal to 360 degree. उसके बाद angle O plus angle T equal to 360 degree minus 180 degree, 90 plus 90 180 होता है, जो कि राइट साइड में जाके माइनस में हो जाएगा। अब इसको इसमें घटा देते हैं तो 180 बचता है और यह एंगल ओ और एंगल टी दोनों मिलकर जो है हो गया 180 डिग्री। इसका मतलब संपूरक हो गया। बस यही तो हमको प्रूव करना था। बहुत इजी है कि नहीं? तो अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 11 को देखते हैं।
पढ़ते हैं, सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के परिगत समांतर चतुर्भुज समचतुर्भुज होती है। तो पहले बच्चों मैं इसको डिलीट करता हूं, मतलब बोर्ड से डिलीट करता हूं, आप जो है अपने दिमाग में इसको सेव कर लेंगे। तो चलिए इसको मैं मिटाता हूं। अब देखिए यहां पे ये कह रहा है कि अगर किसी वृत्त के परितः आप समांतर चतुर्भुज खींचते हैं, कैसी, कैसा चतुर्भुज खींचते हैं? समांतर चतुर्भुज। तो चलिए बच्चों हम लोग समांतर चतुर्भुज बना लेते हैं यहाँ पर। तो यह जो है आपका समांतर चतुर्भुज हो गया। यह ए बी सी और डी। तो समांतर चतुर्भुज की क्या-क्या विशेषता है? आमने सामने की भुजा बराबर होती है। इसी भी भुजा के आधार पर जो है हम लोग इसको प्रूफ करने जा रहे हैं। तो इसको लिख लेते हैं कि ए बी सी माना ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज चतुर्भुज है जिसमें A B equal to D C and A D equal to B C. ये तो हम लोग लिख सकते हैं, लिख दिए। उसके बाद एक चीज हम लोग और जानते हैं, ये हो गया स्पर्श बिंदु P Q R S. P Q R S क्या हो गया? स्पर्श बिंदु। इसमें लिख लेते हैं कि माना पी क्यू आर एस क्रमशः स्पर्श बिंदुएं हैं, स्पर्श बिंदुएं हैं। उसके बाद हमको सिद्ध क्या करना है? तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, करना है कि P Q A B C D एक समचतुर्भुज है, ये प्रूफ करना है। अब इसको प्रूफ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि हम जान रहे हैं कि स्पर्श रेखा की लंबाई जो होती है वो हमेशा बराबर होती है। तो हम लिख सकते हैं कि यह ए पी बराबर, मतलब कि वृत्त के गुणों से, वृत्त के गुणों से हम लोग यह लिख सकते हैं ए पी बराबर ए एस और बी पी बराबर बी क्यू। उसके बाद डी क्यू बराबर डी एस और यह सी क्यू बराबर C P Q R S. तो यह सी क्यू बराबर सी आर और डी क्यू डी आर बराबर डी एस। इस तरह से कुछ अब गलती होगी तो सुधर जाएगा इसमें। अब हम इसको ऐड कर लेते हैं, A P plus B P plus D R plus C R, C R को यहां लिखिए और सी क्यू को यहां लिख दीजिए। D R plus C R equal to A S plus B Q plus B Q plus D S plus C Q. तो इसमें देखिए बच्चों, ए बी और बी पी को हम मिलाते हैं, ए पी और बी पी को मिलाते हैं तो यह हमको ए बी मिलता है। हर एक साइड हमको मिलना चाहिए इसमें। डी आर और सी आर को मिलाते हैं, डी आर और सी आर को मिलाते हैं तो यह हमको मिलता है सी डी। उसके बाद ए एस और डी एस, ए एस और डी एस को मिलाते हैं तो मिलता है ए डी, ए डी और देखिए ए एस और डी एस को मिला दीजिए, बी क्यू और सी क्यू को मिला दीजिए, बी क्यू और सी क्यू को मिला देते हैं तो बी सी मिलता है, बी सी मिलता है। अब यहाँ पर देखिए यह जो आपका समीकरण है इसको समीकरण एक नाम दे दीजिए। यह क्या कह रहा है कि ए बी और डी सी बराबर है, इसका मतलब हो गया ए बी जोड़ सी डी के बदले में भी ए बी लिख सकते हैं हम लोग। उसके बाद देखिए ए डी और बी सी आपका बराबर है, ए डी और बी सी बराबर है, तो हम क्या कर सकते हैं कि ए डी को रहने दिए, बी सी के बदले में ए डी लिख दिए। इस तरह से A B equal to A D निकल गया। हालांकि टू ए बी आएगा और टू ए डी आएगा, टू टू खत्म हो जाएगा, तो आपका बच जाएगा ए बी जोड़ A B equal to A D बच जाएगा। अब इसमें चलते हैं, यह जो ए बी है यह ए डी के बराबर, लेकिन यह जो ए बी है आपका, यह ए बी डी सी के बराबर, सी डी के बराबर है।
और यह ए बी जो है ए डी के बराबर हमारा निकला हुआ है, लेकिन यह ए डी जो है आपका ए डी जो कि बी सी के बराबर है, जो कि बी सी के बराबर है। इस तरह से हम क्या देख रहे हैं कि इस तरह से हम देख रहे हैं कि इसकी चारों भुजाएं जो हो गई वह बराबर हो गई। तो बराबर हो गई तो हम इसको कैसा चतुर्भुज कहेंगे? कैसा चतुर्भुज कहेंगे? सम चतुर्भुज कहेंगे कि नहीं? तो बच्चों देखिएगा, इसको लिखने में गड़बड़ी पैदा नहीं हो, इसीलिए मैंने एक लाइन खींच दिया। अतः ए बी सी डी एक सम चतुर्भुज चतुर्भुज हैं। तो चलिए इसको आप लोग लिख लेंगे, इसको ठीक तरह से उतार लीजिए। इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ, इसको अब धीरे धीरे मिटाऊंगा। आप लोग यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लें बच्चों, है ना, और इत्मीनान से लिखें। ये थोड़ी सी भारी लगेगी, लेकिन अगर आप बनाते हैं इसको तो यह आपके लिए भी हल्का हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए ये क्या कह रहा है, आप लोग पढ़ के बढ़िया से समझिएगा, हम पढ़ लिए हैं इसको। इसमें जो है एक सर्कल है और इस सर्कल में के ऊपर एक त्रिभुज इस तरह से बन रहा है, और यह त्रिभुज की क्या-क्या विशेषता है कि इसकी त्रिज्या जो है चार सेंटीमीटर दिया गया है। तो यह स्पर्श बिंदु स्पर्श बिंदु से लंब हम डाल दिए, यह आपका स्पर्श बिंदु स्पर्श बिंदु से यहाँ लंब डाल दिए। इसमें जो है आपको दिया गया है ए बी सी इस तरह से दिया गया है, और यह जो स्पर्श बिंदु है डी है आपका, डी ई एफ यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं। एक साइड आपका दिया गया है एट सेंटीमीटर और यह साइड दिया गया है फोर सेंटीमीटर दिया गया है, समझ रहे हैं। इसमें आपको कहता है क्या कि आप ए सी को बताइए कितना होगा और ए बी बताइए कितना होगा, इसकी लंबाई कितनी होगी। तो इसकी लंबाई निकालने के लिए हम अब चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये छः सेंटीमीटर तो यह भी छः सेंटीमीटर होगा, यह आठ सेंटीमीटर तो यह भी आपका आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। क्यों? बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है, बराबर होती है, बरोबर होती है। अब इसको हम x मान लिए और इसको x मान लिए, तो यह जो त्रिभुज बना हुआ है इस त्रिभुज में इसकी भुजाएं हम क्या क्या देख रहे हैं कि eight plus six, eight plus six equal to fourteen centimetre, एक भुजा हो गई फोर्टीन सेंटीमीटर। उसके बाद दूसरी भुजा यह ए, अब बी कौन सा भुजा हो जाएगी ये, तो बी जो हो जाएगी सिक्स प्लस एक्स, देख सकते हैं सिक्स प्लस एक्स, और सी भुजा जो है यह आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एट प्लस एक्स हो जाएगा। अब इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हेरन्स फार्मूला लगाकर इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर कोई दूसरा फॉर्मूला लगाकर त्रिभुज का क्षेत्रफल दूसरे तरह से निकालेंगे। तो अब आप दो त्रिभुज को किसी भी तरह से उसका क्षेत्रफल निकालिए, दो तरह से, तीन तरह से, एक ही त्रिभुज है तो सारा क्षेत्रफल क्या होगा, बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि एक ही त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल रहे हैं हम लोग। तो अब यहां पर एस, हेरोन्स फॉर्मूला के लिए एस लगाना पड़ेगा। एस इक्वल टू आठ छः चौदह प्लस छः प्लस एक्स प्लस आठ प्लस एक्स बाय टू निकाल दिए तो यह फोर्टीन प्लस एक्स आपका निकल जाएगा। देख लीजिए इसको सॉल्व करके। अब हेरोन्स फार्मूला के अनुसार एरिया ऑफ ट्रायंगल जो होता है S into S minus A, S minus B और एस माइनस सी होता है, यह हम लोग जानते हैं। जब जानते हैं तो एस का वैल्यू क्या है जरा देखिए। यह एस का वैल्यू 14 प्लस एक्स है, यह 14 प्लस एक्स माइनस 14 हो जाएगा एक बार, और यह 14 plus x minus six minus x हो जाएगा एक बार, बी को घटाएंगे, और यह 14 plus x minus eight minus x एक बार सी को घटाएंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। तो 14 प्लस एक्स, यहाँ 14 14 कैंसिल, बच गया एक्स, यहाँ एक्स एक्स कैंसिल, और 14 में 6 जाए 8, और उसके बाद यह 14 में 8 जाए 6, और एक्स एक्स यहाँ कैंसिल, तो इस तरह से हमको यह एरिया मिल गया। समझ गए बच्चों? अब क्या करते हैं हम लोग, इसमें जो है इसको मिला दिए और इसको भी मिला दिए, इसको भी मिला दिए। अब देखिए हम लिख रहे हैं कि area of triangle A B C को हम कैसे निकालते हैं। एरिया निकालेंगे, यह बीच में केंद्र ओ है, O A B, O A B plus area O B C plus area O A C.
अब इस चीज को हमने लिखा है और इसको हम लोग वेरीफाई करेंगे फिगर को देखकर। तो चलिए बच्चों फिगर पर नज़र डालते हैं, हम लोग देखते हैं फिगर में क्या कह रहा है कि ओ ए बी का एरिया निकालना है। देखिए ओ ए बी ये हो गया आपका। तो एरिया किसी त्रिभुज का होता है आधार गुना ऊंचाई, आधार गुना ऊंचाई। तो ये हो गया ए बी आधार हो गया, ऊंचाई हो गया आपका यह फोर हो गया। तो आधार x प्लस एट है, तो यह आपका हो जाएगा one by two eight plus x into four हो जाएगा। फिर ओ बी सी देखते हैं, ओ बी सी देखते हैं, आधार इसका सिक्स प्लस एट फोर्टीन और ऊंचाई देखिए फोर, इस वृत्त की त्रिज्या। तो यह एक बटे दो गुना फोर्टीन इंटू फोर प्लस फिर एक बटे दो गुना x plus six, x plus six गुना फोर, इस तरह से यह वैल्यू आपका आ जाएगा। अब देखिए इसमें क्या क्या कॉमन आता है बच्चों, वन बटे टू कॉमन आता है, फोर कॉमन आता है, तो यह बच जाता है eight plus x plus fourteen plus x plus six. तो ये आपका two into two x plus twenty eight, तो टू इंटू टू कॉमन लिए तो एक्स प्लस फोर्टीन, तो यह four into x plus fourteen आता है। यह आपका यहाँ से अलग है मेरे प्यारे बच्चों, यह आपका समीकरण दो और यह आपका समीकरण एक। एक और दो को हम बराबर कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि दोनों एक ही त्रिभुज का क्षेत्रफल है। तो हम लिखेंगे four into x plus fourteen बराबर फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड से root under fourteen plus x into x into अड़छा के अड़तालीस, यह अड़तालीस हो जाएगा। इस दोनों को गुना करेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा। अब दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर तो चार का वर्ग सोलह, एक्स प्लस फोर्टीन का वर्ग बराबर fourteen plus x I into x into अड़तालीस, इसका वर्गमूल खत्म। वर्ग कर दिए तो इसका वर्गमूल खत्म। अब देखिए फोर्टीन प्लस एक्स एक इधर से एक इधर से कट जाएगा, सोलह का सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस। तो देखिए x प्लस फोर्टीन बराबर बच गया थ्री एक्स, यानी टू एक्स बराबर फोर्टीन हो जाएगा। देखिए आप ध्यान से देखिए, और उसके बाद x बराबर आपका निकल जाएगा सेवन।
X क्या निकल जाएगा आपका, सेवन निकल जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को यह लास्ट लाइन नहीं दिखा, इसको मैं फिर से यहाँ लिखता हूँ। तो यह जो आपका सॉल्व होके हो जाएगा two x equal to fourteen, x बराबर fourteen by two equal to seven. अब देखिए x का वैल्यू निकल गया सेवन, x का वैल्यू निकल गया सेवन, है ना। तो x का वैल्यू जब सेवन निकल गया तो अब हमको पता लगाना है AC कितना है। AC कितना होगा भाई, सेवन प्लस एट, सात दूना चौदह, एक पंद्रह हो जाएगा। A B, sorry A B जो है पंद्रह हो जाएगा और AC जो है आपका क्या हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। इसी चीज को आपको कहाँ लिखना है, अंत में लिखना है। कहाँ लिखना है, नीचे लिखना है। और वहाँ पे क्या लिख देना है, लिखते हैं ना सब कोई, ए एन एस, है ना, तो वो भी लिख देना है बच्चों। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को भी सॉल्व कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थोड़ा सा बहुत बड़ा है, इसको आप लोग ठीक तरह से अपनी कॉपी में लिख लेंगे। इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में, जो कि आपका लास्ट है। तो चलिए इसको हम लोग मिटाते हैं। सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के परितः बना चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएं केंद्र पर संपूरक कोण अंतरित करती है।
तो किसी भी वृत्त के परिधि पर बनी चतुर्भुज की आमने सामने की भुजा, ये देखिए हम एक वृत्त बना दिए और इसके परिगत जो है एक चतुर्भुज भी बना दिए, ए बी सी और डी। कहता है कि आमने सामने की जो भुजा है यह संपूरक होती है। यहाँ पर इस तरह से ये आपका ओ, यह आपका, तो ये देखिए यहाँ पर कौन बन रहा है और यहाँ पे कौन बन रहा है। तो यहाँ पे लिख देंगे कि माना कि ए बी सी डी कोई चतुर्भुज, चतुर्भुज वृत्त के परितः है, हमें सिद्ध करना है, सिद्ध करना है कि Angle C O D plus angle A O B equal to 180 degree. लगता है मैथ्स की आत्मा चली आई है बच्चों, सावधान ध्यान रखेंगे। तो इसमें हमको देखिए क्या प्रूफ करना है, ये प्रूफ करना है। यहाँ पे हम क्या करते हैं कि इसको हम मिला देते हैं, ये 90 डिग्री का कोण, इसको मिला दिए तो ये भी 90 डिग्री का कोण, इसको मिला दिए तो यह भी 90 डिग्री का कोण, इसको यहाँ से मिला दिए तो यह भी 90 डिग्री का कोण, और यहाँ पर जो है केंद्र पर बनने वाला कोण 1 2 3 4 5 6 7 8 इस तरह से। अब देखिए बच्चों कि हम लोग जान रहे हैं कि अगर किसी वृत्त के में बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखा की लंबाई भी बराबर होती है और यह दोनों त्रिभुज जो है आपका सर्वांगसम होता है। क्या होता है? सर्वांगसम होता है। जब सर्वांगसम है तो यह कोण इसके बराबर होगा ही, यह 1 जो है 2 के बराबर होगा ही। इसी तरह का सब जगह सिचुएशन आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर बाह्य बिंदु हुआ, उसके बाद यह केंद्र हुआ, यह एंगल 2 और एंगल 3 क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे। अब इसके प्रूफ में हम लोग लिखेंगे, मतलब कि वृत्त के, वृत्त के गुणों से, से वृत्त एवं, ऐसे भी लिख सकते हैं, वृत्त एवं स्पर्श रेखाओं के गुण से एंगल 2 बराबर एंगल 3, एंगल 2 बराबर एंगल 3, एंगल 1 बराबर एंगल 8, एंगल 1 बराबर एंगल 8, उसके बाद एंगल 6 बराबर एंगल 7, एंगल 6 बराबर एंगल 7 और एंगल 5 बराबर एंगल 4 लिख सकते हैं। इस तरह से हम लोग इसको लिख सकते हैं। अब देखिए कि एक केंद्र पर जितने भी कोण बन रहे हैं 1 से लेकर 8 तक, यह आठों कोणों का योग क्या होता है? 360 डिग्री होता है, यानी कि यह कंप्लीट एंगल है आपका। तो एंगल 1 जोड़ एंगल 2 जोड़ एंगल 3 जोड़ एंगल 4 जोड़ एंगल 5 जोड़ एंगल 6 जोड़ एंगल 7 जोड़ एंगल 8 बराबर 360 डिग्री। दिख रहा है? तो हमें उम्मीद है कि यह आपको दिख रहा होगा। अब देखिए कि 2 जो है 3 के बराबर है, तो एंगल 3 के बदले में एंगल 2 लिख सकते हैं, 2 को रहने दिए हैं।
एट जो है वन के बराबर है, तो एंगल वन को रहने दिए और एंगल एट के जगह पर हमने क्या लिख दिया, एंगल वन लिख दिया एट के जगह पे। उसके बाद सिक्स सेवन के बराबर है, तो एंगल जो है, अच्छा एक मिनट, फोर फाइव के बराबर है, तो एंगल फोर को फाइव कर दीजिए और एंगल फाइव को रहने दीजिए। फिर एंगल जो है सिक्स सेवन के बराबर है, तो एंगल सिक्स को रहने देते हैं और उसके बाद एंगल सेवन के बदले में सिक्स लिख देते हैं और एट के बदले में angle one equal to three sixty degree. अब देखिए यह दो बार है, two into angle two plus two into angle one और plus two into angle five और plus two into angle six equal to three sixty degree. अब इसमें से टू अगर कॉमन लेते हैं तो angle two plus angle one बचता है, angle five plus angle six बचता है और यह आपका थ्री सिक्सटी डिग्री। तो अब यह थ्री सिक्स टू राइट साइड में जाएगा और यहाँ पर देखिए वन और टू मिलकर हमको क्या दे रहा है, वन और टू मिलकर सी ओ डी दे रहा है, तो एंगल सी ओ डी और फाइव और सिक्स मिलके हमको क्या दे रहा है, एंगल ए ओ बी दे रहा है। तो यह angle A O B equal to three sixty by two equal to one eighty degree. इस तरह से angle C O D plus angle A O B equal to one eighty degree. यही चीज़ हमको क्या करना था, प्रूव्ड करना था। तो मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इस सर्किल से आप लोगों को कम से कम पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक ऑब्जेक्टिव आएगा और एक चार नंबर का क्वेश्चन आता है इसमें। और अभी तक हम लोग बहुत ज़्यादा पढ़ चुके हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो अब जो है हम लोग वैसा सब क्वेश्चन को पढ़ने जा रहे हैं इसके बाद, जो आपके जैक बोर्ड में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जैसे मेंसुरेशन से आप लोगों का आ, मतलब क्षेत्रमिति से एक फुल क्वेश्चन छः नंबर का आता है फ्रस्टम से, मतलब शंकु के छिन्नक से, तो हम लोग उसको अब पढ़ेंगे, इम्पोर्टेंट सब क्वेश्चन को पढ़ेंगे और उसके बाद जो भी क्वेश्चन इस वीडियो के माध्यम से छूट जाएगा हमारा, तो उस क्वेश्चन को हम लोग क्लास के क्लास में जब एक दूसरे से मिलेंगे तब हम लोग सॉल्व करेंगे। तो मुझे उम्मीद है बच्चों कि आप लोगों को जितना भी पढ़ाया गया ऑनलाइन के माध्यम से उसको आप लोग तैयार करेंगे। अब हम लोग अगले वीडियो में मेंसुरेशन यानी कि क्षेत्रमिति में शंकु के छिन्नक एवं आ, कुछ सूत्र को लेकर मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।